नमस्कार, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल ATOZDISHES Usha korjani में। तो आज एक बार मैं फिर से आ गई हूँ बहुत ही बढ़िया सी डिश लेकर आपके लिए, और वो है रोज़ श्रीखंड। खाने में बहुत ही बढ़िया लगता है और श्रीखंड तो छोटे से लेके बड़े तक सबको ही पसंद आता है। इसमें यहाँ पे हमने गुलाब की पत्तियाँ ढेर सारी, ढेर सारे काजू बादाम डालकर ये श्रीखंड बनाया है। बहुत ही बढ़िया लगता है खाने में। वैसे तो हम नॉर्मल श्रीखंड लेके आते हैं बाहर से और वही खाते हैं। आज हमने घर पर बनाया है, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और वीडियो को एंड तक देखिएगा। मैंने ये श्रीखंड स्टेप बाय स्टेप बताया है, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले रोज़ श्रीखंड के लिए हम देख लेंगे इसमें क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए। तो यहाँ पे मैंने ले लिए है एक अमूल दूध का पैकेट, ये 500 सौ एम एल दूध है कुल मिलाकर। फिर मैंने यहाँ पे लिए गुलाब की पत्तियाँ, गुलाब की पत्तियाँ मैंने ली है। फिर मैंने यहाँ पे लिए आधी कटोरी चीनी। चीनी लेने के बाद मैंने यहाँ पे लिए 2 से 3 बड़े चम्मच रूह अफ़ज़ा शरबत। फिर मैंने यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स में लिए हैं 6 से 7 बादाम और 6 से 7 काजू। ये हमारे ड्राई फ्रूट्स हो गए और हमारे इंग्रेडिएंट्स भी यहाँ पे ख़त्म हो जाते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हमने ले लिए एक इस तरह की बर्तन, जिसमें हम अभी दूध को इस तरह से छानेंगे। तो एक छन्नी से इस तरह से मैं ये दूध को छान दूंगी। तो यहाँ पे मैंने अमूल दूध का पैकेट लिया है, ये एक ही पैकेट लिया है, ये 500 सौ एम एल का है। इसे मैंने दूध को छान लिया है। अब इस तरह से चलाते हुए हमें इसे एक उबाल आने तक पकाना है। तो इस तरह से थोड़ा चला दिया है, एक उबाल आने तक इसे पकाना है। तो यहाँ पे देखिए हो चुका है ये एक उबाल। आपको मैं दिखा देती हूँ कि किस तरह से ये उबाल आ रहा है। तो धीरे-धीरे करके ये दूध ऊपर आ चुका है, आप देख सकते हैं। अब हम गैस को कर देंगे बंद। ये हमारा दूध तैयार हो चुका है। अब इस तरह का पहले हम दही जमाएंगे। तो इस तरह का एक बर्तन ले लीजिए जिसमें आपको दही जमानी है और ये दूध इसमें डाल दीजिए। अब इस दूध को हम ऐसे ही रख देंगे जब तक ये गुनगुना हो जाए। तो इस तरह से रख दीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो दूध है वो गुनगुना हो चुका है। अब इसमें हम ऐड करेंगे दही। तो इसमें मैं ऐड कर रही हूँ 2 बड़े चम्मच दही और इस तरह से दही ऐड करने के बाद मिक्स कर दीजिए। इस तरह से अच्छे से दही सारे दूध में मिल जाए। तो देखिए ये मिल चुकी है अच्छे से। अब इसके ऊपर मैं एक रख दूंगी ढक्कन। पहले हम दही जमा रहे हैं, इसमें दही बहुत ही ज़रूरी है श्रीखंड में। इस तरह से ढक्कन रखे, इसको मैं 4 से 5 घंटे तक इसी तरह से रख दूंगी। तो यहाँ पे 4 से 5 घंटे हो चुके हैं और हमने इस तरह से एक और दही जमा ली थी तो हम वो ले लेंगे इस तरह से, आप देख सकते हैं। बढ़िया तरीके से ये जम चुकी है, आप देख सकते हैं इसके जो ये चक्के हैं वो बहुत ही बढ़िया तरीके से आप देख सकते हैं, पूरी जम चुकी है हमारी दही। अब ले लेंगे इस तरह का एक बर्तन और उस पर हम रख देंगे एक छन्नी। छन्नी रखने के बाद यहाँ पे मैंने ले लिया एक इस तरह से पतला कपड़ा। आप इसकी जगह पे मसलन क्लॉथ भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक पतला कपड़ा यूज़ कर लिया, अगर आपके पास ये है तो ये भी कर लीजिए, कोई बात नहीं। अब अभी जो हमने दही दिखाई आपको वो इसमें इस तरह से डाल देनी है। तो देखिए मैंने इस तरह से सारी दही डाल दी है। डालने के बाद ये जो कपड़ा है इसकी साइड्स को आपको धीरे-धीरे उठाना है। पूरी दही मैंने डाल दी है। अब इस कपड़े को मैं धीरे-धीरे करके उठा दूंगी। सारा आपको इस तरह से कर देना है। और एक जैसे हम पोटली बनाते हैं ना, इसे घुमा घुमा कर इस तरह से आपको धीरे-धीरे घुमाते जाना है, हल्के हाथ से घुमाना है। और आप देखेंगे कि इसका जो पानी है वो निकलता जाएगा थोड़ा-थोड़ा। तो हल्के हाथ से इस तरह से घुमाते जाइए आप। तो देखिए ये पूरा थोड़ा-थोड़ा करके पानी निकलता जा रहा है। ये हो चुका है। अब इसे हम इसी तरह से रख देंगे। करीब आपको इसे आधे घंटे तक इसी तरह से रख देना है। कुछ भी इसके ऊपर भारी बर्तन नहीं रखना है, इसी तरह से आधे घंटे तक आपको रख देना है। तो यहाँ पे आधा घंटा हो चुका है। अब इसको मैं इस तरह से उठा लूँगी। आपको सिर्फ इसे आधे घंटे तक ही रखना है और इसके ऊपर कोई भी आपको बर्तन नहीं रखना है। इस तरह से उठा लूँगी और एक मैंने यहाँ पे प्लेट ले ली है, उसके ऊपर रख कर मैं इसे एक घंटे तक डीप फ्रीज़ में रख दूँगी। आपको सिर्फ इसे एक घंटे तक ही रखना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक घंटा हो चुका है। अब मैं आपको दिखा देती हूँ। तो आप भी इस तरह से रखेंगे तो एक घंटे के बाद इस तरह से ये मुलायम हो जाएगी, आप देख सकते हैं। अब इसे हम एक बाउल में इस तरह से निकाल देंगे। तो एक बाउल ले लीजिए और उसमें निकाल दीजिए। देखिए कितनी बढ़िया सी हमारी ये तैयार हो चुकी है। आपको इसे एक घंटे तक डीप फ्रीज़र में रखना है, डीप फ्रीज़र में। तो यहाँ पे देखिए निकाल दिया हमने। अब ले लेंगे हम मिक्सर। मिक्सर में हम डालेंगे आधी कटोरी चीनी। यहाँ पे हम चीनी अपने हिसाब से डाल रहे हैं क्योंकि हमने यहाँ पे रूह अफ़ज़ा शरबत भी यूज़ किया है, तो आप भी अपने स्वाद अनुसार डालिएगा। चीनी को हम अच्छे से इस तरह से पीस लेंगे। तो यहाँ पे हमारी पीसी हुई चीनी तैयार हो चुकी है, आप देख सकते हैं बढ़िया तरीके से। अब ये पीसी हुई चीनी मैं ये जो दही मैंने निकाली थी बाउल में उसमें डाल दूंगी। इस तरह से डाल देनी है आपको और इसे अच्छे से इस तरह से मिलाते जाना है। तो मैंने आपको पहले भी बताया कि इसमें हम रूह अफ़ज़ा शरबत भी डालने वाले हैं, तो आप अपने स्वाद के अनुसार ही इसमें चीनी डालिए, कम डालिए तो कम डालिए, ज़्यादा डालनी है तो ज़्यादा डालिए। तो यहाँ पे हमारा ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे रूह अफ़ज़ा शरबत।
तो देखिए आप यहाँ पे अगर आपके पास रूह अफ़ज़ा शरबत नहीं है तो आप रोज़ शरबत भी यूज़ कर सकते हैं नॉर्मल भी। अब अच्छे से इस तरह से इसको मिलाते जाइए। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया सा ये कलर आ चुका है। इस तरह से आपको कंटिन्यूसली चलाते जाना है ताकि और थोड़ा स्मूथ हो जाए। तो देखिए मैंने थोड़ा पहले डाला था, अब फिर से थोड़ा करके डालूँगी। आपको थोड़ा थोड़ा करके डालना है इसमें, एक साथ बिल्कुल भी नहीं डालना है। तो देखिए थोड़ा पहले डाला, अभी थोड़ा बाद में डालने के बाद इसे और अच्छे से चलाती जाऊँगी और मिक्स कर दी जाऊँगी। तो आप देख सकेंगे कि इस तरह से आप एक स्मूथ टेक्सचर बन जाएगा। एक बढ़िया तरीके से मैं आपको दिखा भी देती हूँ। इसके सारे जो लम्स थे वो भी मैंने इस तरह से चलाते हुए तोड़ दिए हैं। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से होनी चाहिए। अब वो तैयार है। अब यहाँ पे हमने ले लिए गुलाब की पत्तियाँ। इस तरह से सबसे पहले हम इसे धोएंगे। तो तीन से चार पानी से इसे धोना है। तो पहले मैंने यहाँ पे पानी डाल दिया है। अब अच्छे से सारे जो ये गुलाब की पत्ती है उसे पानी में भिगोऊंगी इस तरह से। तो देखिए मैंने ये एक पानी से अच्छे से भिगो दी है। अब ये हाथ में इस तरह से लेकर इसका जो पानी है वो इस तरह से बंद मुट्ठी से निकाल देना है। तो ये हो चुकी है, आप देख सकते हैं बढ़िया तरीके से। अब इसी तरह से मैं इसे दूसरे पानी से भी अच्छे से धोऊंगी। तो देखिए इस तरह से मैंने सारी पत्तियां फिर से डाल दी है। अब इसके अंदर मैं पानी डालूंगी और अच्छे से फिर से इसे भिगोऊंगी और हाथ में इस तरह से ले लूँगी और इसका जो पानी है एक्स्ट्रा का वो निकाल दूँगी। तो यहाँ पे हमारी सारी जो ये पत्तियाँ हैं वो धुलकर तैयार हो चुकी है। आप देख सकते हैं इसका मैंने सारा पानी निकाल दिया। अब इसे हमें बारीक कट कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने इसे बारीक कट कर लिया। आप देखेंगे इसे इस तरह से मैं इसको डाल दूँगी बाउल में। ये हो चुकी है हमारी। अब ये जो हमने ये फेंट लिया था ना दही को, ये भी बन के तैयार है हमारी। अच्छे से इसे मिक्स कर दिया था। अब इसमें जो हमने अभी अभी बारीक गुलाब की पत्तियाँ कट की थी वो इस तरह से सारे डाल देंगे। देखिए कितना प्यारा प्यारा कलर लग रहा है, एकदम अच्छे से इसे मिला देंगे, मिक्स कर देंगे इस तरह से। आप देख सकते हैं सारा मैंने मिक्स कर दिया है इसे। अब मैंने यहाँ पे ले लिया है काजू और बादाम। यहाँ पे मैंने दो तरह के ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। आप इसकी, इससे ज़्यादा भी आप ले सकते हैं, जैसे कि पिस्ता और किशमिश। तो मैंने इन दोनों को अच्छे से इस तरह से बारीक कट कर लिया है। अब सबसे पहले मैं ये बादाम को इस तरह से डालूंगी और अच्छे से इसे मिक्स कर दूंगी। तो देखिए बादाम को इस तरह से मैंने डाल दिया और अच्छे से इसे मिक्स कर दिया है। और इसी तरह से मैं काजू को भी डालूंगी और अच्छे से मिक्स कर दूंगी। आपको काजू बादाम को बारीक कट करके डालना है, ज़्यादा बड़े टुकड़े मत डालिएगा, क्योंकि श्रीखंड में जितना बारीक ड्राई फ्रूट्स कट किए होते हैं उतना खाने में मज़ा आती है। तो इस तरह से मैंने काजू सारे डाल दिए और अच्छे से इस तरह से मिक्स कर दूंगी। आप इसमें पिस्ता बारीक कट करके और किशमिश भी डाल सकते हैं, पर यहाँ पे मुझे पर्सनली ये काजू और बादाम ही अच्छे लगते हैं तो मैंने ये दो ही डाले हैं। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो लीजिए हमारा ये श्रीखंड तैयार हो चुका है। अब अब इस श्रीखंड को अभी थोड़ा सा ठंडा करके मैं बताऊंगी कि ये कैसा लगेगा, एकदम परफेक्ट मार्केट जैसा। तो यहाँ पे मैंने एक डब्बा ले लिया है इस तरह का स्टील का, उसमें ये सारा श्रीखंड मैं डाल दूँगी। अगर आपके पास एयर टाइट कंटेनर है तो आप वो भी ले सकते हैं। इस तरह से एक अच्छे से ये डब्बा होना चाहिए जिसका एक ढक्कन भी होना चाहिए। इस तरह से आपको एक डब्बा ले लेना है, इतना सिर्फ आपको ध्यान रखना है। तो सारा श्रीखंड मैंने ये डब्बे में निकाल दिया है। अब इसे ढककर मैं इसे दो घंटे तक फ्रीज़र में रख दूंगी। आपको दो घंटे तक इसे फ्रीज़ में रख देना है। तो यहाँ पे दो घंटे हो चुके हैं, मैं आपको इसे खोल कर दिखाती हूँ। तो देखिए कितना बढ़िया सा ये हो चुका है, एकदम ठंडा ठंडा। और श्रीखंड तो भाई ठंडा ही अच्छा लगता है, कुछ भी कहें। देखिए कितना एकदम परफेक्ट हमारा जो टेक्सचर होना चाहिए ना श्रीखंड का, वही है। अब मैं इसे इस तरह से प्लेट में निकाल दूंगी। आप देख सकते हैं कितना ये बढ़िया तरीके से हो चुका है। तो आप इसे फ्रीज़र में ज़रूर रखिएगा। अब इसके ऊपर मैं थोड़े और काजू और बादाम रखूँगी और ऊपर से डाल दूँगी और गुलाब की पत्तियाँ। तो ये आपका तैयार हो जाएगा रोज़ श्रीखंड। तो ज़रूर ट्राई कीजिए, खाने में भी बहुत ही बढ़िया और हेल्दी भी है। आप इसमें चीनी कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो देखा कितने कम इंग्रेडिएंट्स में इतना बढ़िया सा श्रीखंड बनके तैयार हो गया। अब आपको बाहर जाने की भी ज़रूरत नहीं है, तो ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो कैसी लगी है मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.